Hello friends, welcome to my YouTube channel Lipsa corner. आज मैं आपके साथ बॉर्डर का एक बहुत इजी सा पैटर्न शेयर कर रही हूँ और इसको डालने के लिए जो हमने फंदे हैं वो फोर के मल्टीपल में डालने हैं, प्लस थ्री कर देना है। और इसके लिए मैंने फंदे डालने के बाद जो है बेस रो दे दी है रॉन्ग साइड की, और रॉन्ग साइड की बेस रो देने के बाद जो है हम इसकी फर्स्ट रो स्टार्ट करेंगे। तो इसकी फर्स्ट रो के लिए हमने सबसे पहला फंदा जो है वो स्किप कर देना है, उसके बाद अगला वाला फंदा अपनी साइड को बनाना है और उसके बाद जो है धागा दूसरी तरफ करके हमने आगे के तीन फंदे जो हैं वो सीधी साइड को बनाने हैं। तो एज स्टिच को छोड़ के आगे के जो चार फंदे हैं उन्हीं को हमने रिपीट करते जाना है। जैसे स्टार्टिंग में हमने एक फंदा उल्टा बनाया था तो एक फंदा हमने उल्टा बना लेना है और उसके बाद आगे के तीन फंदे जो हैं वो हमने सीधे बुनाई कर लेने हैं। फिर से इसी को दोहराना है हमने, एक फंदा हमने उल्टा बनाना है और आगे के तीन फंदे जो हैं वो हमने सीधे बुनाई करने हैं और इसी प्रोसीजर को हमने आगे दोहराते जाना है और इस पूरी की पूरी रो को कंप्लीट कर देना है। मतलब ये है कि इस पूरी की पूरी रो में हमने एक फंदा उल्टा बनाना है और तीन फंदे सीधे बनाने हैं। फर्स्ट रो को कंप्लीट करने के बाद हमारे पैटर्न की जो सेकंड वाली रो है वो हमारी रॉन्ग साइड की रो है। इसके लिए पहला फंदा हमने स्किप करना है, जो फंदा हमने उल्टा बनाया था वो हमने सीधा बनाना है और आगे के तीन फंदे जो हमने सीधे बनाए थे उनको हमने उल्टा बनाना है। इन्हीं चार फंदों को हमने दोहराते जाना है, एक फंदा हमने सीधा बनाना है और उसके बाद आगे के तीन फंदे जो हैं वो हमने उल्टे बनाने हैं और इसी पर पूरी की पूरी रो को कंप्लीट कर देना है। ये हमारी राइट साइड की रो है पर इसको हमने पूरा का पूरा अपनी ही तरफ को बनाना है। बहुत ही सिंपल है ये, सिर्फ यही है कि हमने जाली लेनी है, जो उल्टा फंदा बुनाई किया है उसको बुनाई करना है, फिर से जाली लेनी है और तीन फंदों का एक फोर्थ रो को है। तो आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कीजिए, चाहे तो आप इसको बेबी फ्रॉक में यूज़ कीजिए, चाहे तो इसको जेंट्स स्वेटर में यूज़ कीजिए या लेडीज़ स्वेटर या बेबी स्वेटर में भी यूज़ कीजिए, या चाहे तो आप इसको जो है बेबी ब्लैंकेट में भी यूज़ कर सकते हैं। चारों तरफ जो है इसको बना सकते हैं और बीच में प्लेन बनाएंगे तो बेबी ब्लैंकेट बहुत ही सुंदर लगेगा।
उम्मीद करती हूँ कि आपको बॉर्डर का ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए। और वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।